चलिए देखिए दोस्तों लोग, आज बात करेंगे एलेवेंथ क्लास का chapter five complex number. Complex number में 5.2 में टॉपिक है, एक्सरसाइज है आपका 5.2। उस टॉपिक में आपका है आर्गुमेंट निकालना। आज हम लोग बात करेंगे आर्गुमेंट कैसे निकालेंगे, ठीक है। आर्गुमेंट निकालने के लिए हमको क्या क्या जरूरत पड़ेगा वो सब आज हम लोग देखेंगे। आराम से आप लोग समझते जाइए और देखते जाइए, ठीक है। और वीडियो को आप एंड तक देखिए और समझ में आए तो लाइक भी करते रहिए, ठीक है। चलिए आइए देखिए आर्गुमेंट कैसे हम लोग निकालेंगे आर्गुमेंट, ध्यान से आप देखिए, ठीक है। पिछले देखिए क्लास में हम लोग पढ़े हैं क्या क्या, वो भी हम लोग देख लेते हैं। पहले हम लोग देखे थे कि z equal to यानी कि कॉम्प्लेक्स नंबर में कैसा रहता है पहचान लेते हैं। तो मान लीजिए ये है आपका क्या चीज़ फाइव और प्लस आई रूट सेवन, इस फॉर्म में अगर आपको दिखता है तो इसको हम लोग बोलते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर, ठीक है। यानी कि जहां आयोटा जहां लग जाता है, इसको आज हम फिर से बता दे रहे हैं, इसको आई को बोलते हैं आयोटा बोलते हैं, आयोटा, ठीक है। इसको हम लोग आयोटा बोलते हैं। इस बात को क्या बोलते हैं, यह है आपका रियल पार्ट, इसको बोलते हैं हम लोग रियल पार्ट, ठीक है। और इसको बोलते हैं इमेजिनरी पार्ट, इमेजिनरी पार्ट, ठीक है। यानी कि आई के साथ जो भी नंबर रहेगा उसको हम लोग बोलते हैं इमेजिनरी पार्ट। अब हम लोग आगे भी पढ़े थे इसी में कंजुगेट, बस एक मिनट में खत्म हो जाएगा ये कंजुगेट। कंजुगेट क्या पढ़े थे कि बस जेड के ऊपर बार लगा देना है, यानी कि जेड बार इक्वल टू बस बीच वाला साइन को चेंज कर देना है, यानी कि फाइव ये हो जाएगा आपका माइनस आयोटा रूट सेवन, ये आपका हो गया कंजुगेट, ठीक है। इसके बाद हम लोग पिछले क्लास में पढ़े थे मॉडुलस, यानी जेड का मोड इक्वल टू क्या पढ़े थे, रियल पार्ट का स्क्वायर यानी फाइव का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर यानी रूट सेवन का स्क्वायर और अंडर रूट। अब इसका निकालेंगे तो ये हो जाएगा आपका कितना ट्वेंटी फाइव और ये हो जाएगा आपका सेवन, ठीक है। ये आपका जेड मोड यानी जेड मोड इक्वल टू क्या हो जाएगा, इसको अंडर रूट में ही लिखेंगे, ऐड कीजिएगा तो ये हो जाएगा आपका थर्टी टू, ठीक है। इसका और सिंप्लीफाई कीजिएगा तो मोड इक्वल टू यानी मॉडुलस इसको बोलते हैं, मॉडुलस इक्वल टू कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका फोर रूट टू, फोर फोर जा सिक्सटीन और सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, ये मॉडुलस निकल गया, ठीक है। यहाँ तक हम लोग पढ़ चुके हैं। अब हम लोग बात करेंगे आर्गुमेंट कैसे निकालेंगे उसके बारे में, ठीक है। तो ये चीज़ तो हम लोग पढ़ लिए हैं, पिछले क्लास में ही देख लिए हैं, लेकिन अब देखते हैं हम लोग आर्गुमेंट, आर्गुमेंट कैसे निकालेंगे। अब ध्यान से आप देखते जाइएगा और समझते जाइएगा, और समझ में आया बाबू तभी आप लाइक कीजिए, ठीक है। आइए देखिए आर्गुमेंट कैसे निकालते हैं ऐसे। आर्गुमेंट निकालने के लिए देखिए सबसे पहले आपको इस बात को समझना होगा ये है आपका एक्स एक्सिस, ये है आपका वाई एक्सिस, ये है आपका ऑरिजिन। इसको आप रिप्रेजेंट कर लीजिए वाई डैश से और इसको आप कर लीजिए एक्स डैश से। ये आप जानते हैं कि ये आपका होता है फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये होता है सेकेंड क्वाड्रेंट और ये है आपका थर्ड क्वाड्रेंट और ये है आपका फोर्थ क्वाड्रेंट। इसमें होता है ऑल पॉजिटिव, ऑल पॉजिटिव यानी एक्स वाई का वैल्यू जो होगा इसमें दोनों प्लस रहेगा, यानी ये एक्स वाई जो होगा वो प्लस प्लस में रहेगा। ये हो जाता है माइनस एक्स और वाई प्लस में रहेगा, ये दोनों निगेटिव हो जाएगा, माइनस एक्स और माइनस वाई हो जाएगा, और ये हो जाएगा आपका प्लस एक्स और माइनस वाई हो जाएगा। ठीक है, ये तो क्वाड्रेंट की तरह से हम लोग बात कर लिए, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है ना। अब देखिए यहाँ फर्स्ट क्वाड्रेंट में रहेगा आपका थीटा, आर्गुमेंट निकालने के लिए बस इसके नीचे जस्ट फोर्थ क्वाड्रेंट होता है, ये हो जाएगा माइनस थीटा। सेकेंड क्वाड्रेंट में पाई माइनस थीटा और थर्ड क्वाड्रेंट में थीटा माइनस पाई। ये आप याद रखिएगा आर्गुमेंट निकालने के लिए, इसी पर आपको सब सवाल बन जाएगा, आर्गुमेंट निकालने के लिए हो या पोलर फॉर्म लिखने के लिए हो। ठीक है, तो हम लोग बात करेंगे आर्गुमेंट निकालने के लिए। ठीक है, तो आइए हम लोग एक्सरसाइज से ही सवाल चलते हैं। 5.2 में फर्स्ट नंबर ही सवाल हम लोग लेकर चल रहे हैं कि फर्स्ट नंबर सवाल में आपका क्या दिया हुआ है और कैसे लिखा हुआ है ऐसे। ठीक है, तो फर्स्ट नंबर में लिखा हुआ है कि find the modulus and the argument of each of the complex number one to two. यानी फर्स्ट नंबर में आपका है सवाल z equal to minus one minus iota root three, इसी को हमको निकालना है। आर्गुमेंट पूछा है और मॉडुलस पूछा है, तो मॉडुलस निकाल लेते हैं पहले इसका। Z mod equal to modulus निकालिएगा, यानी कि रियल पार्ट क्या है, माइनस वन है तो माइनस वन का कर लेंगे स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट क्या है तो माइनस थ्री रूट थ्री है, है कि नहीं, क्योंकि इसको हम लोग लिख लेंगे स्टैंडर्ड में कैसे, तो जेड इक्वल टू ये हो जाएगा माइनस वन प्लस इसको लिखिएगा माइनस रूट थ्री आयोटा, तो ये क्या हो जाएगा माइनस रूट थ्री का स्क्वायर और इसके अंडर रूट। मॉडुलस हो जाएगा क्या चीज़, तो ये हो जाएगा वन प्लस ये हो जाएगा आपका थ्री और इसको आप ऐड कीजिएगा फोर और फोर का रूट टू, यानी जेड मॉडुलस निकल गया। क्लियर है यहाँ तक। अब हमको आर्गुमेंट निकालने के लिए थीटा की आवश्यकता पड़ेगा, तो थीटा देखिए क्या होता है कि इसमें थीटा इक्वल टू लिखना पड़ेगा। थीटा इक्वल टू होता है tan inverse y by x का मोड, या आप ये भी लिख सकते हैं theta equal to tan inverse b by a का मोड। ठीक है, ये आपका फॉर्मूला हो गया, ये आप नोट कर लीजिएगा, पेन और कॉपी भी लेकर के आप बैठे रहिए। ठीक है, थीटा इक्वल टू अब निकालते हैं, तो यहाँ लिखेंगे टेन इनवर्स बी प्लेस पर क्या है, माइनस रूट थ्री, तो लिखेंगे minus root three, A place पर क्या है तो माइनस वन, मोड लगा देंगे। थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, तो टेन इनवर्स इसको हो जाएगा प्लस में हो जाएगा रूट थ्री, आइए मोड तो ऑलरेडी प्लस कर देगा तो मोड आप लगाइए नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, यानी रूट थ्री आ जाएगा। अब इसको लिखेंगे हम लोग क्या चीज़ कि टेन थीटा इक्वल टू हो जाएगा ये केवल रूट थ्री। अब देखेंगे कि टेन थीटा के रूप में कितना डिग्री का वैल्यू रूट थ्री होता है, तो टेन साठ डिग्री का वैल्यू होता है रूट थ्री। तब यहाँ से लिखेंगे क्या चीज़ कि tan theta equal to tan pi by three, tan pi by three साठ डिग्री होता है, तो टेन से टेन बैलेंस हो जाएगा, तो थीटा इक्वल टू क्या बचेगा, तो आपका बचेगा पाई बाई थ्री। ये थीटा निकल गया, लेकिन थीटा निकल गया तो हम लोग डिसाइड करेंगे कि आर्गुमेंट निकालने के लिए अब यहाँ से देखेंगे कि ये z equal to जो ये कॉम्प्लेक्स नंबर जो दिया हुआ है ये किस क्वाड्रेंट में होगा, फर्स्ट में होगा, सेकेंड में होगा, थर्ड में होगा, फोर्थ में होगा, यही डिसाइड करेगा कि आर्गुमेंट क्या होगा। तो हम लोग क्या करते हैं कि आर्गुमेंट लिख करके और रुक जाएंगे, A R G argument of Z लिखने के बाद ऐसे रुक जाएंगे। ठीक है, इसको आप थोड़ी देर के लिए हटा दे रहे हैं, एकदम आराम से समझिए। अब इसको हम लिख लिए इतना, अब देखते हैं कि ये किस क्वाड्रेंट में आएगा। एक्स क्या है, माइनस वन, तो माइनस वन एक्स तो यहाँ आएगा, वाई भी देखिए माइनस में है तो यहाँ आएगा, यानी कि ये आपका किस क्वाड्रेंट में हो जाएगा, थर्ड क्वाड्रेंट में हो जाएगा। ठीक है, तो थर्ड क्वाड्रेंट में हो जाएगा, यानी कि माइनस वन और माइनस रूट थ्री, तो थर्ड क्वाड्रेंट में हो जाएगा। तो इसके लिए हम लोग आर्गुमेंट निकालने के लिए क्या बात है, तो ये देखिए लिखा हुआ है कितना, तो थीटा माइनस पाई, तो यहाँ हम लोग क्या लिखेंगे, थीटा माइनस पाई। थीटा का वैल्यू कितना आया है, पाई बाई थ्री, पुट कर देंगे, ये हो जाएगा आपका pi by three minus pi. अब इसको सोल्व कर देंगे तो ये हो जाएगा आपका पाई माइनस थ्री पाई और बाई थ्री, सोल्व करेंगे तो ये हो जाएगा minus two pi by three. ठीक है, ये आपका आर्गुमेंट ऑफ जेड निकल गया। ठीक है, यही आपका आंसर हो गया।
आ गया बात समझ में? तो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। और देखिए सवाल इस तरह से लेते हैं, और देखिए दो तीन सवाल है इसमें। तो ये है आपका आर्गुमेंट निकालने के लिए, ठीक है। एकदम आप आराम से समझिए, बिल्कुल एकदम समझ में आएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। इसे भी और खतरनाक होगा जब पोलर फॉर्म पढ़ेंगे तब, बिना देखे आप आंसर में अपने से खुद से आप उसको संतुष्ट कर सकते हैं कि मेरा आंसर सही हो जाएगा। जब वहाँ पोलर फॉर्म बात करेंगे तब। तो नेक्स्ट वीडियो जब बनाएंगे उसका पोलर फॉर्म का ही बनाएंगे, एकदम आसान से आसान तरीका से बताया जाएगा। अब आइए देखिए सेकेंड नंबर बच्चे लोग, इसी का टू नंबर देखिए सवाल है 5.2 का ही, z equal to minus root three plus iota. देखिए आर्गुमेंट निकालने के लिए क्या क्या जरूरत पड़ रहा है, बस एक मॉडुलस थीटा, ठीक है, बस यही तो दो बात निकालेंगे आर्गुमेंट निकल जाएगा। आइए देखिए मॉडुलस निकाल लेते हैं, modulus z mod equal to minus under root three का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, इसलिए क्योंकि आयोटा के साथ देखिए वन छिपा हुआ है ना, इसका आप रूट लगा लीजिए। तो जेड मोड इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये थ्री प्लस वन ये हो जाएगा अंडर रूट फोर यानी टू, यानी जेड मोड इक्वल टू आ गया बाबू लोग टू। अब क्या निकालना हमको, थीटा, तो थीटा निकाल लेते हैं। थीटा इक्वल टू क्या बताए हैं, tan inverse B by A का मोड, तो थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, तो टेन इनवर्स बी का वैल्यू क्या है वन, ए का वैल्यू कितना है माइनस रूट थ्री, मोड लगा लीजिए, ये हो जाएगा कितना थीटा इक्वल टू, तो tan inverse one by root three, यानी टेन थीटा इक्वल टू हो जाएगा वन बाई रूट थ्री, ठीक है। अब देखेंगे टेन के रूप में कितना डिग्री का value one by root three होता है, तब यहाँ लिखेंगे कि tan theta equal to tan pi by six, tan pi by six यानी कि तीस डिग्री हुआ बाबू, ठीक है। टेन तीस डिग्री, टेन तीस डिग्री का ही वैल्यू होता है वन बाई रूट थ्री, तो टेन से टेन बैलेंस हो जाएगा, थीटा इक्वल टू क्या बचेगा, तो पाई बाई सिक्स, थीटा निकल गया। अब क्या निकालना हमको, आर्गुमेंट, तो लिख लेंगे A R G of Z equal to, रुक जाएंगे अब। अब यहाँ से डिसाइड करेंगे तुरंत हम लोग इस तरह से ऐसे कि किस क्वाड्रेंट में एक्स एक्सिस होता है, ये वाई एक्सिस है, ये आपका ओरिजिन है, और इसको आप कर लीजिए एक्स डैश, इसको कर लीजिए आप वाई डैश।
अब देख लेंगे यहाँ से ए का वैल्यू कहिए या एक्स का कहिए, ये क्या है माइनस रूट थ्री है, तो माइनस में आता है कहाँ, एक्स इधर आएगा माइनस में, वाई देखिए प्लस में है, तब तो ये आपका चला जाएगा किसमें, तो ये चला जाएगा आपका सेकेंड क्वाड्रेंट में। सेकेंड क्वाड्रेंट में क्या होता है माइनस एक्स और वाई होता है प्लस, यानी कि ये है आपका माइनस रूट थ्री और वन। इसमें क्या होता है आर्गूमेंट का वैल्यू, तो इसमें होता है पाई माइनस थीटा, यही ना पढ़े हम लोग, तो बस तुरंत अब काम बन गया। तो यहाँ क्या लिखेंगे हम लोग, पाई माइनस थीटा, थीटा का वैल्यू देखिए आ चुका है, तब तो लिखेंगे हम लोग A R G, argument of Z equal to क्या हो जाएगा, तो pi minus pi by six. Solve कीजिएगा इसको तो ये हो जाएगा कितना, तो ये हो जाएगा एलसीएम इसका लीजिएगा तो ये हो जाएगा सिक्स पाई माइनस पाई बटा सिक्स, यानी ये हो जाएगा आपका फाइव पाई बाई सिक्स। ये निकल गया आपका आर्गूमेंट ऑफ जेड, यही आपका बाबू आंसर हो जाएगा। क्लियर है कि नहीं, आ रहा है ना समझ में, एकदम बिल्कुल समझ में आ जाएगा। और अगर अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, और नहीं तो आप यूट्यूब खोलिए, एमसीपी क्लासेज आप सर्च मारिए, आपका तुरंत आ जाएगा और आराम से आप पढ़ सकते हैं, एकदम विधिवत आप आराम से पढ़िए, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। समझ में आ गया? ये देखिए आर्गूमेंट था, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे पोलर फॉर्म, ठीक है, एकदम वो भी जबरदस्त रहेगा, एकदम आसान से आसान तरीका बताया जाएगा। पोलर फॉर्म में बात करेंगे हम लोग, अगले क्लास में देखेंगे, नेक्स्ट क्लास हम लोग बात करेंगे पोलर फॉर्म की बात, ठीक है। देख लीजिए पोलर फॉर्म थोड़ा सा क्या होता है इसे, पोलर फॉर्म में हम लोग बात करेंगे, वो आपका लिखा रहेगा क्या चीज कि जेड का मोड ब्रैकेट बंद रहेगा, कॉस आर्गुमेंट ऑफ जेड, यहाँ बड़ा ब्रैकेट दे दीजिए, plus iota sine argument of Z, ठीक है। यही बात करेंगे और इसी में वैल्यू पुट करेंगे और सीधा निकल जाएगा आपका पोलर फॉर्म, और आंसर को आप सेटिस्फाइड भी कर सकते हैं। बस इसको सोल्व कीजिएगा, अगर सवाल वही आ जाएगा तो समझिए कि आपका पोलर फॉर्म सही निकला हुआ है। क्लियर? तो इस तरह से हम लोग बात करेंगे, हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तब तक आप इसी तरह से प्यार देते रहिए और मैं इसी तरह से प्यार से आप लोग के समझाते रहें, है ना। और वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तब तक चलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए। Okay, bye.